हलो दोस्तों स्वागत आपका हमारे एक और नए वीडियो में दोस्तों हम आपको इस वीडियो में वन पेश टैक्सीडो कोट की कटिंग करना step by step प्रोस से बताएंगे दोस्तों चले वीडियो को सुरू करते हैं पधको Tfiau पेज की कटिंग करना step effect से बताते हैं इस तरह से आपको 1 इंच पे मारिक लगा लेना है इस तरह से इस वाल निसान को आपको सिधा कर देना है भिगbn में लगा देना है पिर आपको 2 इंच इस तरह से निसान लगा देना है यहाँ पर आपको सीने के 34 से पर निसान को लगाना है 12 इंच में सीना है तो 10.5 इंच का इसका 4 इसा है पिर आपको 1.5 इंच बैकर तो निसान को लगा देना है यह निसान आपको हाइवी साइज का कोट है तो इसमें 19 इंच पे लगेगा तो सोने नॉर्मल तो सोड़ा 17 पे लगता है कि वल इस तरह से 19 इंच पे निसान लगा देना है आपको यहाँ पे आपको पहुने 2 इंच पे निसान लगाना है इस तरह से इन step को रखते हुए किनार से आपको पौने 2 इंच पे निसान लगा देना है इसमें भी आपको पौने 2 इंच पे निसान लगा देना है यहाँ पे आपको 1.5 इंच का निसान लगा देना इस तरह से फिर आपको इन सबी निसानों को सिधा कर देना है इस तरह से इन सबी निसानों को आपको सिधा कर लेना है पिर आपको इस वाल निसान को इस तरह से यहां तक सिधा कर लेना है आपको इस यहां तक आपको सिधा कर लेना है इस वाल निसान को पिर आपको roundly scale का यूज़ करते हुए निसान लगाना है save देना है इस तरह से side में back में इस तरह से आपको scale को रखते हुए निसान लगा देना है शेफ के लिए फिर आपको scale को उल्टा करते हुए इस तरह से निसान को लगा देना है यहाँ पे आपको सीने के छटे हिससे पे निसान लगाना है इसका 7 इंचाया छटा हिसा 42 इंच का सीना है इस तरह से छटे इससे पर निसान लगा देना है फिर आपको इससे पॉना इंच प्लस करते हुए निसान लगाना है इस वाल निसान से आपको पॉना इंच प्लस करते हैं निसान लगाना है यहाँ पर आपको सोल्डर इसके निसान लगाना है सोल्डर है इसके अठारा इंच तो हमने साड़े नो इंच पर निसान लगा दिया इस तरह से एक्ष्टा निसान लगा देना है आपको दो सूत फिर आपको पहुने दो इंच पर निसान लगा देना है इस तरह से पिर आपको इस तरह से निसान को इस तरह से रखते हुए क्रोस बैक का निसान लगाने लेना है इस तरह से आपको क्रोस बैक का निसान लगाना है आधा है जेक श्राक करते हुए निसान लगा देना है पिर आपको क्रोस बैक का नाप देख लेना है कितनी है क्रोस बैक इसकी स्केल को रखते हुए निसान लगा देना है इस तरह से आपको अच्छे से मिला लेना निसान को इस वाले स्केल से आपको यह इनसान को लगा लेना है इसके दूरी हम आपको बताते हैं दूसरा तरीका इस तरह से नाप लेना साथ इंच यहार से आपको देख लिए साथ इंच पर निशान लगा देना है आपको यह सीने के छेटे से पर यहां से निसान लगा सकते हैं यहां पर आपको कंदे को सीने के बार्वा इसे पर आपको निसान लगाना है सीने का बार्वा इसका आया है 3.5 इंच 3 इंच पर यह निसान लगाया भाले के लिए फिर आपको इसमें राउंडिंग दे देनी है इस तरह से आपको राउंडिंग इसमें दे देनी है फिर आपको इस तरह से स्केल को उल्टा करते हुए कंधी डाउनिंग का निसान लगाना है इस तरह से रखते हुए स्केल को कंधी डाउनिंग का निसान लगा ऐसे लिए इसान को इस तरह से मिलाते हुए सीधा करते से आपको! इस वाज एक्सेरे कर लेते हैं कि पूरा कर लेना आपको ब्रप लेते हैं कर दो, कर दो दो डरण चाल, हो गई है इसकी इसकी फ्रेंट पीस के लिए हम कपड़े को फोल्ड कर लेते हैं इस तरह से इसमें आपको देख लेना निकलेगा कि नहीं इसमें 36 साइट तक क्यों निखलेगा सब्सक्राइब आपको आगे से निकलना होगा इसके फ्रेंट पीस को इस तरह से कपड़ को फोल्ड कर लेना अच्छे से बेठा लेना है तो आपको यहां पर एक इंच पर निशान लगा देना है दोस्तों एक कॉलर की राउंड देने के लिए इस वाल इनसान को सिधा कर देन है आपको इस तरह से इंस्वाल इंसान को सिधा कर देना है बैक पीस को इस पर रख देना है आपको फ्रेंट पीस पर इस तरह से आपको बैक पिर आपको रखने के बाद आपको उपÁ देख लेना है पांचular बिचना चाहिए इस्वाई निसान को इस तरह से आपको रखते हों इससानों को उठा लेना है इसाइवने निसानों को आपको उठा लेना है इसरो इसements के आपको निसान को लगाने में तो हमारी एक वीडियो आ गई है चैनल पर साउल कॉलर कोड की कटिंग की उसमें हमने बारिखिय से निसान लगाना बताया है उस वाकि आप देख सकते हैं इस तरह के निसान लगाना है आपको बाकि इसी में आपको पुरा जानकारी देने कोश्च इस सबीन इसान पापको अच्छे से लगा लेना है अ कि इस तरह से चार इंसान लगा लेना फिर इस तरह से इस तरह से pocket वाल निसान को सिधा कर लेना है यहां पर आगे निसान लगा देना है बटन के लिए दोस्तों यह इस वाल निसान से आपको इस वाल निसान पर निसान लगा देना है बटन के लिए यहां पर भी इससे आपको आधारेंज इस्टा करते हैं निसान लगा देना है न दूसर इसका फ्रेंट राउंड है इस तरह से आपको एसकेल को रखते हो निसान को लगा लेना है राउंड के लिए इस तरह से इसकेल को रखते हो इस तरह से आपको यहां तक आपको मिला लेना है यहां तक आपको मिलाते हो निसानों को लगा लेना है इस तरह से पिर आपको यहाँ पे आपको पौने दो इंच पे निसान लगा लेना इस तरह से यहाँ पे आपको सीने के बारू है इसे से आधा इंच कम करते हैं निसान को लगाना है इस तरह से साड़े तीन जिसका शीने का बार्वा इसा फिर आपको तीर इंच पर इस तरह से निसान लगा देना है इस से आपको पौना इंच इस तरह से डाउन करतों इस निसान को लगाना है इस वाल इंसान से आपको इस वाल इंसान तक मिलाना है नपेल के लिए इस तरह से इन सभी निसानों को मिला लेना है आपको नपेल के लिए इस तरह से आगे तक आपको सिधा कर देना है इस तरह से इन सभी निसानों को आपको लगा लेना है यहां से आपको पहुने तीन इंच पे इस तरह से निसान लगाना है लपेल के लिए इस तरह से यहाँ पर आपको दो इंच पर निसान लगाना है दोस्तो नपेल आपने इसाप से रख सकते हैं राउंड जितनी इसमें दो तीन मॉडल होते हैं टैक्सीरो कोट में कटिंग करने के लिए इस तरह से आप चाहे जो भी चाहे वो भी कालर रख सकते हैं इसमें इस तरह में हमाहल का सा राउंड रखने वाले हैं इस तरह से आपको निसान लगाना चाहें तो लगा सकते हैं को रखते हुए कॉलर के लिए इस तरह से आपको कॉलर के लिए मार्क लगा देने हैं फिर आपको इसके फिटिंग के मार्क लगाना है देख ली दिया आपको जो अपने बैक पिस को भी कट किया उस पर आपको इस तरह से रख लेना है फिर रखने के बाद अच्छे से बिठा लेना है फिर आपको यहाँ से आपको नाप लेना है जितना आपने कट किया है इसमें 8.5 इंच हमने बैक क्यों कट किया है इस तरह से नापलिये के बाद इस तरह से बैक पर इसको हटा देना है फिर आपको इस वाल इंसान से 8.5 इंच इस तरह से आपको बाहर निखालते हुए 38 इंच बाहर निखालते हुए आपको इस तरह से इंच टेप को रखते हुए सीने के दूसरे हिस्टे पे निसान को लगा लेना है 42 इंच का सीना है 12 इंच आया है इस तरह से सीने के दूसरे हिस्टे पे 12 इंच पे मतलब निसान लगा लेना है आपको फिटिंग के लिए इस तरह से इस तरह से निसान लगा लेना है आपको इसी तरह से आपको बैक पीस का निसान लगाना है इस तरह से अच्छे से बिठाने के बाद आपको आधा इंच दबाव के लिए छोड़ देना है आपको फिर आपको इस तरह से निसान देख लेन कर्कारर से होग निखान लगाना है इस्तरा से कपड़े को आपको बढ़ा लेना उस भी यह सली हमाने कैने हैं यह दोस्तों इस था सब्सक्राब्ला इसको फोल्ड होगी इस आपकोुष इस वोल््ट होगी इसाएल दबा निखालता हुए आपको कट करना है धारी चाहारी साथ इन्च का सब्सक्राटकु Infinite कट के पास यहां पर आपको दो इंच का निसान लगा देना इस तरह से इसमें भी आपको सवा दो इंच पर निसान लगा देना है फिर आपको इस वाल इंच से सीने के छटाइस से पर निसान को लगा लेना है इस तरह से साथ इंच इसका छटाइस से आया इस तरह से इस वाल इनसान को लगा देना है पिर ये तक्तिवाल इनसान को सिधा कर देना है दोस्तों ये तक्तिक का निसान है इस तरह से इस वाल इनसान को सिधा कर देना है यहाँ पर आपको पौने दो इंच पर कंधी डाउनिंग का निसान लगाना चाहें बाकिये सिधा ही आएगा आपको पहले मारे किया है बैक पीस को रखते हुए इस तरह से इस वाल इंसान को आपको सिधा कर लेना है इस तरह से आपको सिधा कर लेना है यह आपको इस तरह से इंसान को लगा देना है यह वाल इंसान को आपको इस तरह से लगा देना है इस तरह से इस वाइल निसान से आपको 2 इंच पर निसान लगा देना है दोस्तों गर नॉर्मल है तो आप इसमें 1.5 इंच पर लगा सकते हैं हमने इसमें 2 इंच का निसान लगा दिया है इस तरह से इस तरह से आपको 5 इंच प्लस करते निसान को लगा लेना है इस वाइल निसान से आपको इस तरह से नाप लेना है 12 इंच का आया तो इसमें 1 इंच कम करते हो इस तरह से 12 इंच कम करते हो निसान को लगा लेना नीचे भी इसे प्रकार से आपको नीचे 11 इंच पर नीचे भी इस तरह से आपको निसान को सिधा कर देना है इस तरह से इस व को मिला देना है जो आपने भी डेड़े इंच पर निसान को लगाया है उस वाल इंसान तक आपको इस तरह से स्केल को रखते हुए यहां पर भी आपको इस तरह से स्केल को रखते हुए पट्री को इस तरह से रखते हुए आपको निसान को लगा देना है यह इस तरह से आपक इसके बाद आपको इस तरह से इस वाल इंसान को इस तरह से सिधा कर देना है, इस तरह से दोस्तो इस वाल इंसान को आपको सिधा कर देना है, पिर आपको इस वाल इंसान को लगाने के बाद, इस वाल इंसान से आपको फिर आपको दो इंच पर निसान लगा लेना है, इस वाल इंसान से आपको आपको पॉकेट का निसान लगाना है, इस तरह से चार इंच पर पॉकेट का निसान को लगा देना है, फिर आपको पॉकेट वाल इंसान को सिधा करना है, इस तरह से स्केल क सवाच यहां सब्सक्राइब लगा देना है है कि यह के यहां पर हुआ को नौर्मल अगर तो इस यहां से भी ज़िए पहने तीन इंची हम सी chemotherapy लगा देना है फिर आपको ये डेट वाला निसान को आपको सिधा कर देना है। यहां से आपको एक इंच पर निसान को लगा देना है। यहां से आपको पॉकेट से एक इंच एक्ष्टा करते हैं निसान को लगा देना है। इस तरह से pocket के एक इंच से एक्से टा कर दो निसान को लगा लेना है इस वाल निसान को सिधा कर देना है pocket वाल निसान को यहां फिर आपको पौने दो इंच पर निसान लगा लेना है फ्लैप के लिए इस तरह से पौने दो इंच पे निसान को लगा देना है यहाँ पे भी आपको पौने दो इंच पे निसान को लगा देना है फिर आपको यह फ्लाप वाल इंचान को आपको सिधा कर देना है इस तरह से इसमें दोस्तों राउंड फ्लैप है तो इसके राउंड का निसान लगाना है आपको इस तरह से इस टेप रखते हो निसान को लगा देना है राउंड निसान लगा देना है आपको फ्लैप के लिए इस तरह से इस तरह से आपको सवाव इंच पर निसान लगा देना है यहाँ पर भी आपको सवाव इंच पर नीचे भी आपको सवाव इंच पर निसान लगा देना है इस तरह से बैक पिस को आपको इस पर रखने ना है इस तरह से आपको निसान को रखना है ये इस तरह से आपको मिला लेना है रखने के बाद आपको इस तरह से अच्छे से बठा लेना है निसानों को मिला लेना है पिर आपको इस वाल निसान को कॉपी कर लेना है इस तरह से इस तरह से इस वाल निसान को पेस्ट कर देना है इस पे पिर आपको इस वाल निसान को इस तरह से सिधा कर देना है इस तरह से इस वाल निसान को सिधा कर देना है आपको इस वाइल निसान को आपको पूरा कर लेना है फिर आपको इस वाइल निसान को यहाँ ते मिलाना है आपको इस तरह से राउंड रिले स्केल का आपको यूज़ करते हुए निसान को लगा लेना है इस तरह से इस तरह से निसान को लगा देना है आपको यहाँ पर आपको हलका सा राउंड दे देना है यहाँ पर आपको इस तरह से अच्छे से बिठा लेना है यहाँ पर आपको सलाई का माजन निखाल देना इस तरह से आधा एंच लाई का माजन आपको निखालते हुए इस तरह से अच्छे से बठाने के बाद आपको इस वाल इनसान तक आपको बठा लेना है इस तरह से पिर आपको इस वाल इनसान से इस वाल इनसान को आमने सामने मिला देना इस तरह से मिलाने के बाद आपको इस तरह से निसान को लगा देना है एक सूथ आपको कम करते हैं निसान को लगा देना है यहाँ पे आपको हाईवी साइच के लिए आपको पहने तीन इंच पे नहीं तो आपको धाई इंच पे निसान को लगा देना है इस्तरा से इस तरह से आपको पौने 3 इंच परसान को लगा देना है याफी जाइज करते हुए कि इस तरह से से णिचान लगा देना है passou यहां तक आपको आपने ज्यूlor यह फ्यार बल तरह मिला देना है इसमें आपको आप महल के लिए राउंड देना है आपको राउंड शेप्ट में इससे आपको दो सूद कम करते हुए साइट पैनल को कट करना है इस तरह से आपको साइट पैनल करनिसान को लगा देना है इस तरह से यहां पर आपको इसकेल को मिलाते हुए कंधी डाउनिक का निशान लगाना है इस तरह से इसकी कटिंग कर लेते हैं आपको फिर दिखाते हैं इस तरह से इसे हैं को सीदा कर देना है चलिए दोस्तों इसकी cutting कर लेते हैं दोस्तों आप इसकी सभी निसानों को आप देख सकते हैं इस तरह से इस तरह से आपको cut कर लेना है आपको friend piece को आपको इस तरह से अच्छे से cut कर लेना है आर्म होल के लिए इस तरह से आपको cut कर लेना है अच्छे से इसमें भी आपको इस तरह से कट कर लेना है इस तरह से इसमें भी आपको इस तरह से कप्रे को निखालते हैं इस तरह से कट कर लेना है इस तरह से कॉलर को आपको कट करना है अच्छे से कॉलर में आपको थोड़ा अच्छे से कट कर लेना है इस तरह से इस तरह से आपको नीचे तक कट कर लेना है आपको इसको भी आपको इस तरह से आलग करते हों कट कर लेना है दोस्तों गर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों गर इसकी स्लीव की दीजे मिलते हैं कि नए वीडिए में नये topics के साथ इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं इसका कॉलर की तरह से रेड्य हुआ है मिना करें कि इस तरह से दोस्तों देख सकते हैं श्लिचर आप तो मिस्टिचिंग के भी आपको दिखाएंगे इस तरह से दोस्तों कटिंग हो चकी है इमारे पीस की कि कि